Welcome to Study Rapid. Study Rapid में आप सबका स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे इंपॉर्टेंट जीके के बारे में, यानी General Knowledge के बारे में, जो कि स्पेशल है army public school PGT TGT PRT के जो पेपर फर्स्ट होगा, जो कि इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होंगे वो सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इस वीडियो में इंक्लूडेड हैं। तो चलिए शुरू करते हैं, देखते हैं क्या क्या इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है इस वीडियो में। पहला क्वेश्चन देखते हैं जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है इस वीडियो का। फर्स्ट क्वेश्चन कि फ्लाइंग सिख के नाम से कौन जाना जाता है। ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है एग्जाम के लिए। और वैसे आप जानते हैं मिल्खा सिंह को, और मिल्खा सिंह के ऊपर एक मूवी बनी थी, आपने देखा होगा, जो कि बहुत ही फेमस पर्सनैलिटी है और इन्होंने बहुत अच्छा नाम किया था इंडिया के लिए। इसलिए ये क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, जो कि स्पोर्ट्स रिलेटेड क्वेश्चन है ये। अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या है कि भारत में नीति आयोग का अध्यक्ष कौन होता है। भारत में जो नीति आयोग का अध्यक्ष होता है वो होता है जो प्रेजेंट टाइम पे, वर्तमान समय पे प्रधानमंत्री होता है, वही होता है भारत के नीति आयोग का हेड यानी अध्यक्ष होता है। अगला क्वेश्चन क्या है, कुचिपुड़ी डांस किस राज्य का डांस है? ये आंध्र प्रदेश का। आप जानते हैं बहुत ही बार एग्जाम में पूछा गया कुचिपुड़ी जो लोक नृत्य है ये कहाँ पर है? आंध्र प्रदेश का है लोक नृत्य। अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या है कि जनसंख्या 2000 यानी जो जनगणना हुई थी 2011 की, उसके अनुसार सबसे कम साक्षरता दर कहाँ की है, किस राज्य की है? यह है बिहार की। यहाँ की राज्य अगर आप देखते हैं तो साक्षरता दर बहुत ही कम है according to other states India में, और यहाँ पे गरीबी भी सबसे ज़्यादा है as compare to other states. अगला क्वेश्चन क्या है कि लोक सत्ता कहाँ का न्यूज़पेपर है? समाचार पत्र कहाँ का है लोक सत्ता, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। यह है महाराष्ट्र का लोक सत्ता नाम है न्यूज़पेपर का नाम। अभी हाल ही में भारत ने किस देश से राफेल खरीदा है? भारत ने जो राफेल खरीदा है वो देश है फ्रांस। भारत ने फ्रांस से राफेल खरीदे हैं और जो कि कुछ राफेल अभी आ चुके हैं, अभी कुछ पेंडिंग है जो कि आने बाकी हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, उस उपग्रह का नाम है आर्यभट्ट, यानी फर्स्ट उपग्रह था इंडिया का जो कि लॉन्च किया गया था, उसका नाम है क्या? आर्यभट्ट। अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या है कि बेलूर किस नदी के किनारे स्थित है? बेलूर शहर जो नदी है वो नदी है हेमावती। हेमावती नदी के किनारे बेलूर शहर स्थित है। अगला क्वेश्चन क्या है, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष की स्थापना किस वर्ष हुई थी? ये हुई थी 1945 में। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है एग्जाम के लिए। इंटरनेशनल जो मॉनेटरी फंड है आईएमएफ, जिसका स्थापना हुआ था वो हुआ था 1945 में। अगला क्वेश्चन क्या है, कोल इंडिया लिमिटेड के मुख्यालय कहाँ पर है? कोल इंडिया आप जानते हैं जो कि इंडिया ऑर्गेनाइजेशन का बहुत ही बड़ा ऑर्गेनाइजेशन है इंडिया का, और गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन है कोल इंडिया लिमिटेड। ये कहाँ पर है? कोलकाता में है। सौरमंडल की खोज किसने किया था? ये क्वेश्चन भी बहुत इंपॉर्टेंट है एग्जाम के लिए। ये खोज किया था कोपरनिकस ने किया था सौरमंडल की खोज। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, लीबिया की करेंसी क्या है? देखिए करेंसी और कैपिटल से रिलेटेड क्वेश्चन एक क्वेश्चन जरूर आता है सभी कॉम्पिटेटिव एग्जाम में, तो याद रखिएगा लीबिया की जो करेंसी है वो है दिनार। अगला क्वेश्चन क्या है, लिंगराज मंदिर कहाँ पर स्थित है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यह है भुवनेश्वर में। अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या है कि मथुरा का पुराना नाम क्या है?
देखिए, मथुरा का जो पुराना नाम था वो था मधुपुरी, उसके बाद इसका नाम बदल करके मथुरा रख दिया गया है। भारत का पहला इंजीनियरिंग कॉलेज कहाँ पे था? First engineering college in India वो कहाँ था? रुड़की था। आप जानते हैं रुड़की में बहुत सारे इंजीनियरिंग कॉलेज हैं, लेकिन सबसे पहले इंजीनियरिंग कॉलेज इंडिया में था वो था रुड़की में, जो कि उत्तर प्रदेश में पहले था, अब क्या है, उत्तराखंड में है। सबसे चमकीला ग्रह कौन सा है? यह शुक्र है। अगला क्वेश्चन क्या है कि पोर्सलिन टावर किस देश में स्थित है? पोर्सलिन टावर स्थित है चाइना में। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये कि पेठा नगरी के नाम से कौन सा शहर जाना जाता है? यह आगरा शहर। आगरा शहर को पेठा नगरी के नाम से जानते हैं। पृथ्वी का सबसे नज़दीकी ग्रह कौन सा है? पृथ्वी के सबसे नज़दीक जो ग्रह है उसका नाम है शुक्र। शुक्र ग्रह क्या है? वेरी नियरेस्ट है फ्रॉम अर्थ। राष्ट्रीय पंचायत किस देश की संसद का नाम है? यह नेपाल की संसद का नाम है राष्ट्रीय पंचायत। अगला क्वेश्चन क्या है? रोहिंग्टन बेरिया किस ट्रॉफी, ये एक ट्रॉफी है जिसका नाम है रोहिंग्टन बेरिया, इस ट्रॉफी किस खेल से संबंधित है? ये ट्रॉफी ये क्रिकेट में दिया जाता है। ये ट्रॉफी किस आंदोलन के बाद गांधी जी ने राजनीति में शामिल हुए? गांधी जी राजनीति में शामिल हुए थे वो चंपारण का जो आंदोलन हुआ था उसके बाद गांधी जी ने पॉलिटिक्स ज्वाइन किया था। जवाहर नक्षत्रशाला कहाँ पर स्थित है? यह इलाहाबाद में, आप जानते हैं, जो कि अब प्रयागराज हो चुका है। पंचेत बांध किस नदी पर स्थित है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्योंकि डैम से रिलेटेड क्वेश्चन आता है, डैम और नेशनल सेंचुरी आती है जो, इससे रिलेटेड एक क्वेश्चन डेफिनेटली आता है। तो पंचेत बांध कहाँ पर है? कहाँ पर है? यह दामोदर नदी पर स्थित है पंचेत बांध। अभी हाल ही में किस पुरुष खिलाड़ी ने ऑस्ट्रेलियन ओपन 2020 का एकल खिताब जीता है? यह खिताब जीता है नोवाक जोकोविच। आप जानते हैं नोवाक जोकोविच जो कि बहुत फेमस है खिलाड़ी और बहुत ही ज़्यादा इनका नाम है। तो ये थे important question for the today. यदि आप सबको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को शेयर कीजिए, चैनल पर नए सब्सक्राइब कीजिए।